तो गाइस फाइनली यार धीरे धीरे न्यूज़ आ रही है। थाईलैंड के जो रिस्ट्रिक्शन है एंटर करने के लिए अभी बहुत ही कम होने वाले हैं और बहुत ही अच्छे से टूरिज़्म बूस्ट होने वाला है। तो मेरे भाई कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताना कि नेक्स्ट मंथ मतलब मंथ ऑफ़ मे के अंदर कौन कौन थाईलैंड के अंदर ट्रैवल करने वाला है। आप कमेंट करके ज़रूर बताना मेरे भाई। Hello what's up guys welcome back to my channel Bangkok bubbles कैसे हो आप सब लोग? मैं हूँ आपका दोस्त हर्ष। तो गाइस अभी मैं फ़िलहाल हूँ थाईलैंड की कैपिटल सिटी बैंकॉक के अंदर। और गाइस अगर थाईलैंड के बारे में अगर कोई कंफ्यूजन है, कुछ बात समझ नहीं आ रही है तो मेरे भाई बिल्कुल मेरे को पूछ सकते हैं। मैं ट्राई करूँगा जितना मैं जानता हूँ आपसे कोऑपरेट करने के लिए। तो गाइस आपको करना पड़ेगा मेरे को कमेंट एंड अगर मेरे से डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो मेरे भाई मेरा इंस्टाग्राम आपको नीचे शो कर रहा है, जाकर आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं। उसके ऊपर भी हम बात करेंगे तो नेक्स्ट मैसेज भी आप कर सकते हैं एंड वॉइस मैसेज भी आप कर सकते हैं। जब भी मैं ऑनलाइन होगा तो मैं ट्राई करूँगा आपको रिप्लाई करने के लिए। तो मेरे भाई वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बहुत ही ज़रूरी टॉपिक के ऊपर डिस्कस करना चाहता हूँ। मैं आपको थोड़ा इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कुछ ज़रूरी पॉइंट्स के ऊपर, तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना पड़ेगा। जब भी आप थाईलैंड में ट्रैवल करते हैं तो मेरे भाई आप खुद भी ध्यान रखना और जो भी आपके फ्रेंड्स फैमिली जो भी ट्रैवल करने वाले हैं उनको भी आप थोड़ा इन्फॉर्म कर देना कि भाई ये बात का बहुत ही ज़रूर से ध्यान रखें, बिकॉज़ पिछले कुछ दिनों से मेरे कुछ भाइयों के साथ ऐसा इंसिडेंट थाईलैंड के अंदर हुआ है, तो मैं नहीं चाहता कि आपके साथ भी ऐसा कोई इंसिडेंट थाईलैंड के अंदर हो। तो गाइस बात ये थी कि कुछ मेरे भाइयों ने मेरे को कमेंट करके मेरे को बताया था एंड इंस्टाग्राम के ऊपर भी मेरे को मैसेज किया था कि भाई हम लोग थाईलैंड में ट्रैवल करने वाले हैं एंड हमारे पास इंडिया का एटीएम कार्ड है, हमारे पास फॉरेक्स कार्ड है, मास्टर कार्ड है, काफ़ी सारे उन्होंने मतलब मेरे को बोला कि हमारे पास ऐसे ऐसे कार्ड है तो क्या हम थाईलैंड के एटीएम से मतलब हम कैश विड्रॉ कर सकते हैं? तो जी हाँ बिल्कुल आप कर सकते हैं, बट उसकी कुछ कंडीशन है, बिल्कुल आपको ध्यान रखना पड़ेगा। यही बहुत ही ज़रूरी पॉइंट है बिकॉज़ यही पॉइंट के ऊपर आपका बहुत ही बड़ा यहाँ पर आने के बाद लॉस होता है, बिकॉज़ आपको बताया जाता है कि जो आपका ट्रैवल कार्ड है, आपका जो फॉरेक्स कार्ड है ये आपका बिल्कुल फ्री है, आप कहीं पे भी स्वाइप कर सकते हैं। तो जी हाँ, अगर आप स्वाइप करते हैं कोई मॉल के अंदर तो आपको चार्ज नहीं लगता। काफ़ी सारे केस के अंदर मैंने देखा, इनफैक्ट मैं भी पहले यूज़ किया है, मेरा जो ट्रैवल कार्ड था तो यहाँ आकर मैंने भी स्वाइप किया था तो मेरे को भी ऐसा कोई चार्ज, कोई चार्ज नहीं कटा था। बट जब मैंने एटीएम में यूज़ किया तो मेरे को भी एक अच्छी खासी अमाउंट मेरी भी लॉस हुई। तो यार इसलिए मैं आपको ज़रूरी बताना चाहता हूँ बिकॉज काफ़ी सारे भाइयों ने मेरे को पूछा था कि यार हम लोग आने वाले हैं, मेरे पास ये कार्ड है वो कार्ड है। तो होता क्या है कि कुछ पिछले दिनों में यार मेरे भाई यहाँ पे ट्रैवल किया था एंड वो लोग जब बैंकॉक में है तो मेरे को बोला कि यार मेरे पास अभी कैश खत्म हो गई और मेरे पास अभी कार्ड है, तो मेरे को अभी मेरे ट्रैवल कार्ड से मेरा जो एटीएम कार्ड है, मेरा जो इंडिया का मास्टर कार्ड है, वीज़ा कार्ड है, वहाँ से मेरे को मतलब एटीएम से पैसा विड्रॉ करना है, तो मेरे तो मैं कर सकता हूँ कि नहीं? तो मैंने बोला जी हाँ बिल्कुल आप कोई भी एटीएम से थाईलैंड में आप कर सकते हैं। बट जब हम वहाँ पे गए और एटीएम पे वहाँ जब उन्होंने जब कार्ड डाला तो सबसे पहले उनको जो क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर जो पूछा गया कि येस एंड नो, तो क्वेश्चन के अंदर ये था कि अगर आप विड्रॉ यहाँ से करना चाहते हो तो आपको पे करना पड़ेगा 180 बाट से लेकर 220 बाट आपको पे करना पड़ेगा। पहले वो लोग ने मेरे को बताया था कि हमारा कार्ड तो फ्री है, यहाँ पे हमको कोई चार्ज नहीं पे करना है। हमारा ट्रैवल कार्ड वालों ने तो हमको बोला था कि आपको कोई ऐसा चार्जेस नहीं लगेगा। तो मैंने बोला कि देखो भाई ये क्वेश्चन है, आप आपका कैमरा निकाल के यहाँ का मतलब आप फोटो ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट आप लेकर आप आपके जो भी है एजेंट आपको आप उनको भी सेंड कर सकते हैं, तो उनको भी मालूम पड़ेगा कि मेरे भाई देखो अगर आप एटीएम से अगर आप विड्रॉ करोगे, अगर आप यहाँ से कोई भी कैश निकालते हैं तो आपको यहाँ से मतलब 180 बाट से लेकर 220 बाट तक आपको यहाँ पे पे करना पड़ सकता है। मतलब आप इंडिया की अगर अमाउंट की बात करें तो यार साढ़े चार सौ से लेकर पाँच सौ बाट आपको पर ट्रांजेक्शन आपको पे करना पड़ेगा। अगर आपके पास ऐसी कोई कंडीशन है कि आपके पास कोई रास्ता नहीं है और आप डायरेक्टली कैश आप विड्रॉ करना चाहते हैं तो मेरा ये सजेशन रहेगा कि आई थिंक पर ट्रांजेक्शन मतलब आप एक बार में दस हज़ार या बीस हज़ार बात आप एक साथ में निकाल सकते हैं। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप एक साथ में एक बड़ी अमाउंट निकाल लीजिए। आप अगर आप 500 500 बाद हज़ार बाद 2000 बाद ऐसा अगर आप यहाँ से विड्रॉ करोगे तो यार आपको एक अच्छी खासी अमाउंट आपकी लॉस हो सकती है। तो बिल्कुल ये बात ध्यान में रखिए, अगर आप ऐसे कोई कार्ड थाईलैंड में लेकर आते हैं तो अगर आप विड्रॉ करते हैं एटीएम से तो आपको ये चार्ज यहाँ पे पे करना पड़ सकता है मेरे भाई। तो आप बिल्कुल ध्यान रखना। और आपके साथ जो भी फ्रेंड्स आने वाले हैं, जो भी फैमिलीज यहाँ पे आने वाले हैं, तो उनको भी यार आप इन्फॉर्म कर देना ये पॉइंट के बारे में। तो यार सेकंड पॉइंट के ऊपर बात करते हैं, इसके एक रिलेटेड पॉइंट है कि यार कुछ ऐसे मेरे भाइयों ने बोला कि यार हम लोग आएंगे जब थाईलैंड में तो कितना हमारे को अमाउंट यहाँ पे शो करना पड़ेगा। इमिग्रेशन अगर हमको पूछा कि आपके पास कितना मतलब इनफ अमाउंट है थाईलैंड में ट्रैवल करने के लिए, तो हम कितना शो करना चाहिए। तो देखो मेरे भाई, अगर आपको ज़्यादा क्लेरिफिकेशन चाहिए तो आप बिल्कुल थाई एम्बेसी में और वीएफएस में कॉन्टैक्ट करके आप वहां पे पूछ सकते हैं। इमिग्रेशन की जो वेबसाइट है वहां पे भी आप मेल करके आप पूछ सकते हैं। कोई मतलब बड़ा पॉइंट नहीं है, कोई दिक्कत वाला पॉइंट नहीं है, बिकॉज काफी सारे ऐसे मेरे भाई आए हैं जो लोग साढ़े सात सौ से हज़ार डॉलर लेके यहाँ पर आते हैं तो उनको तो अभी तक कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं आपको जस्ट एक नॉर्मली सजेस्ट करता हूँ कि अगर आपके पास साढ़े सात सौ डॉलर है, हज़ार डॉलर है, तो आपको कोई आई होप की दिक्कत नहीं आएगी मेरे भाई। और कुछ मेरे भाइयों ने ऐसा बोला कि हम लोग लाएंगे यार कुछ दो तीन हज़ार बात है ना, सौ दो सौ डॉलर तो क्या चलेगा। एंड जो दूसरी अमाउंट है हमारे एटीएम कार्ड के अंदर तो होती है, मेरा इंडिया का बैंक बैलेंस के अंदर भी, मतलब मेरा जो इंडिया का बैंक है उसके अंदर भी मतलब काफी अच्छा खासा बैलेंस है, तो हम यहाँ आने के बाद भी विड्रॉ कर सकते हैं। तो मेरे भाई देखो, जनरली मैंने जो केस में देखा तो ये लोग को ऐसे कार्ड एक्सेप्ट नहीं करते कि यार मेरे कार्ड में ऐसा अमाउंट है, मेरे पास इतना अमाउंट है, आप इतने कार्ड दिखाऊंगे, ट्रैवल कार्ड होगा, काफी सारे आप यहाँ पे ऐसे कार्ड आप दिखा सकते हैं, बट मे भी वो लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे। जनरली वो लोग एक्सेप्ट करते हैं आपका कैश मनी। तो अगर आपके पास ऐसी कैश अमाउंट है, हार्ड कैश अमाउंट, तो आपके लिए बड़ा ईजी हो जाएगा। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जहां से भी आप ऐसी कैश अमाउंट आप मतलब एक्सचेंज कराते हैं इंडिया से, तो आप रिसिप्ट आप जरूर लीजिए। जो वेट जो टैक्स की जो रिसिप्ट होती है उसका बहुत ज्यादा नहीं होता। मैंने जनरली देखा यार उसके हिसाब से अगर देखे तो दो सौ तीन सौ रुपया आपका जो टैक्स का होता है। बट अगर आपके पास रिसिप्ट हो तो इंडिया के अंदर आपको अगर पूछे कि यार आपने कहाँ से एक्सचेंज किया और आपने एक्सचेंज किया तो ये आपका अमाउंट है कि नहीं है, एंड आपने टैक्स पे किया है कि नहीं किया है, तो बिल्कुल अगर आपके पास रिसिप्ट है तो आप वहां पे भी बिल्कुल फ्रीली दिखा सकते हैं यार कि यार मैंने यहाँ से एक्सचेंज कराया था एंड मेरे पास ये रही रिसिप्ट, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी मेरे भाई। बात करते हैं आज के मेन पॉइंट के ऊपर कि यार आरटीपीसीआर का क्या होने वाला है और नेक्स्ट मंथ से कौन सी कौन सी अपडेट्स आने वाली है टूरिज्म के अंदर। तो यार सबसे पहले मैं बात करूँ तो यहाँ की जो लोकल जो न्यूज़ मीडिया है पिछले दो तीन दिनों से जो मतलब न्यूज़ आ रहा है, तो न्यूज़ के अंदर सबसे लोग ने अलग अलग मतलब कोट किया है अलग अलग चैनल्स हैं, बट मैं आपको एक हमारी देसी लैंग्वेज में आपको बता दूं कि ये लोग ने उसके लिए मतलब एग्री हो गए, अभी ग्रीन लाइट तो दे दी है पर अभी कंफर्मेशन नहीं है, वो आएगा सोंगक्रान के बाद। बट अभी का जो न्यूज़ है वो इस पर मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे मेन पॉइंट ये है कि अभी जो आरटीपीसीआर टेस्ट आपको कराना पड़ता है, ऐसे प्लस प्लस होटल में रुकना पड़ता है, तो आरटीपीसीआर की जगह ये लोग उसको चेंज करेंगे एटीके टेस्ट के अंदर। तो अगर एटीके टेस्ट हो गया तो आपके लिए बहुत ही सस्ता हो जाएगा और बहुत ही ईजी हो जाएगा। अगर आपको वेट नहीं करना पड़ेगा आपकी S H plus plus hotel के अंदर जो आपको वेट करना पड़ता है छः से सात घंटा, एंड आपको एक अच्छी खासी अमाउंट पे करनी पड़ती है, जैसे चार से साढ़े चार हज़ार बाट जो भी आपकी एक बड़ी अमाउंट आपको पे करनी पड़ती है आपकी S H plus plus hotel के लिए। तो मे बी अगर सब कुछ ठीक रहा एंड एटी के टेस्ट अगर ये लोग कर देते हैं तो आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाएगा। बट एटी के टेस्ट का क्या सिस्टम रहेगा, क्या प्राइसिंग रहेगा, क्या उसका ऑन अराइवल पे कहाँ पे ये होगा, ये सारी अपडेट्स आएगी मतलब सोंगक्रान के बाद में। बिकॉज़ अभी तो जो न्यूज़ के अंदर जो मतलब अभी शो हो रहा है, जो एक पॉजिटिविटी एक जो एक यार पॉजिटिव न्यूज़ जो अभी शो कर रहा है तो यही है कि मतलब मंथ ऑफ़ मे के अंदर काफ़ी सारी मतलब चेंजेस आ जाएगी और बहुत ही ईजी हो जाएगा आपको थाईलैंड में ट्रैवल करने के लिए। अगर अप्रैल मंथ की बात करें तो यार पिछले लास्ट वीक की बात करें तो काफ़ी सारे ट्रैवलर पूरे वर्ल्ड से यहाँ पे ट्रैवल किया है, क्योंकि अभी आ रहा है सोंगक्रान दिनों के अंदर ये सोंगक्रान फेस्टिवल यहाँ पे चालू होने वाला है तो इसको एंजॉय करने के लिए लोग यहाँ पे बिल्कुल फ़्लाइट भर भर के यहाँ पे थाईलैंड में ट्रैवल कर रहे हैं। और यार मैं आपसे कुछ फोटो शेयर करना चाहता हूँ। अभी पिछले दो तीन दिन का ये फोटो है, काफ़ी सारे थाई के जो सोशल मीडिया के अंदर वायरल हो चुके हैं। ये फोटोज मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, आप भी इसको देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि काफ़ी लोग यहाँ पे थाईलैंड में ट्रैवल ऑलरेडी यहाँ पे आ गए हैं, मतलब बिल्कुल फुल फुल फ्लाइट आ रही है। और कुछ मेरे इंडियन पर यहाँ पे ट्रैवल किया, वो लोग ने भी बोला कि यार हमारी जो इंडिया से फ्लाइट यार नाइन्टी परसेंट वो फ्लाइट फुल थी। तो यार एक अच्छी बात है कि अप्रैल से मतलब ये लोग ने जो पहला जो प्री अराइवल टेस्ट कैंसिल किया उसके बाद में काफी मतलब इंप्रूवमेंट आ गया टूरिज्म इंडस्ट्रीज के अंदर, तो बहुत ही अच्छी बात है। एंड यार मैं अभी पटा ट्रैवल किया था तो यार मैंने भी देखा कि काफी लोग मतलब अप्रैल मंथ के अंदर आए थे। अगर कंपेयर करें तो पहले मार्च की अगर कंपेयर करें तो अप्रैल मंथ के अंदर मतलब काफी अच्छे लोग यहाँ पे ट्रैवल किया। सबसे मेन बात तो यही है कि ये लोग सब कुछ नॉर्मल रहा, मतलब ये जो यहाँ का जो बोर्ड है, जो गवर्नमेंट हो गया, जैसे यहाँ का जो सीसीए के बोर्ड हो गया, जो यहाँ की टूरिज्म अथॉरिटीज हो गई, ये सबका जो मेन जो डिसीजन का जो प्लान है, जो मतलब जो उनका एक आप बोल सकते हैं, जो आइडिया आप लगा सकते हैं कि ये जो सोंगक्रान आएगा, सोंगक्रान फेस्टिवल के बाद ही जो फाइनल डिसीजन आ सकता है कि यार ये जो फ़र्स्ट मई से मतलब कितने कितने रिस्ट्रिक्शन कम हो जाएगी। मेन बात तो ये है कि जो अभी सोंगक्रान जो भी फेस्टिवल आने वाला है तो उसके अंदर काफ़ी मतलब बड़ा गैदरिंग्स होता है। काफ़ी लोग ऐसे हैं कि जो उनके अलग अलग प्रोविंस में ट्रैवल करते हैं, लोग ट्रैवल के लिए बिल्कुल फ्रीली निकल जाते हैं। तो वहाँ पे ये लोग यही मेजर करेंगे कि कितना केस नए आ रहा है और क्या सिचुएशन वो टाइम में क्रिएट होगी। तो यार सब कुछ नॉर्मल रहा तो आई थिंक सब कुछ ईजी हो जाएगा। उसके बाद में ये लोग डिसाइड करेंगे कि मंथ ऑफ मे के अंदर कितने कितने रिस्ट्रिक्शन कम कम किए जाए। बिकॉज अगर अभी की बात करें तो ऐसा कोई कंफर्म नहीं है कि ये सारा कुछ निकल जाएगा और चेंजेस हो जाएगा। बट हाँ एक चीज़ ये है कि पॉजिटिविटी जो मैंने न्यूज़ के अंदर देखी तो इसके ऊपर से आ, मतलब आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि मई के अंदर मतलब ये आरटीपीसीआर हट के आपका एटी के टेस्ट हो जाएगा। एंड एटी के टेस्ट हुआ तो आपके लिए बहुत ही सस्ता एंड ईजी थाईलैंड के अंदर एंट्री हो जाएगी, क्योंकि जो आरटीपीसीआर का जो कॉस्टिंग है वो बहुत ही ज़्यादा होता है थाईलैंड के अंदर। तो अगर ये निकल गया एंड एसएचए निकल गया तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा थाईलैंड के अंदर ट्रैवल करने के लिए। और दूसरी एक मैंने अंदर ज़रूरी बात देखी कि जैसे पहले था कि यार जैसे पहले टेस्ट एंड गो के अंदर जो एक चीज़ थी इंश्योरेंस के बारे में, तो आपको लेना पड़ता था फिफ्टी थाउजेंड यूएसडी का जो कवरेज लेना पड़ता था। उसके बाद में ये लोग ने कम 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 करके अभी मार्च से हो गया था ट्वेंटी थाउजेंड यूएसडी। तो ट्वेंटी थाउजेंड यूएसडी से में भी ये लोग कम करना मतलब चाहते हैं, ये लोग ने वो भी कंसिडर किया है कि जितना पॉसिबल है उतना आने वाले ट्रैवलर को लिए ईजी किया जैसे यार ये लोग ने मार्च के अंदर थोड़े रिस्ट्रिक्शन कम किए और अप्रैल के अंदर और भी रिस्ट्रिक्शन कम किए कि जैसे नाइट लाइफ को एक अच्छा खासा बढ़ावा दिया एंड आपका जो प्री अराइवल जो टेस्ट था उसको भी वो लोग ने हटा दिया तो उसके बाद में यहाँ पे काफ़ी सारे इंप्रूवमेंट आ गए और एंड मतलब थाउजेंड्स ऑफ टूरिस्ट यहाँ पे ऑलरेडी आ गए। लोगों ने भी अंदाजा ऑलरेडी लगा लिया कि अगर यार आरटीपीसीआर को भी हटा देंगे, ऐसे जब प्लस प्लस को भी हटा देंगे तो यार काफ़ी सारे टूरिस्ट आ सकते हैं इजीली एंड मतलब टूरिज्म इंडस्ट्री के अंदर बहुत ही एक बड़ा बूम आ सकता है, बहुत बड़ा एक इंप्रूवमेंट आ सकता है। भाई अगर थाई पास की बात करें तो थाई पास यार हटेगा कि नहीं हटेगा ये तो मैं आपको श्योर नहीं बता सकता, बट एक चीज़ है कि थाई पास को लोग बहुत ही ईजी कर देंगे कि जैसे अभी आपको टाइम लगता है, आपको काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने पड़ते हैं, तो मे बी मंथ ऑफ मे से आप ये बता सकते हैं कि सब कुछ अभी नॉर्मल रहा और ऐसे जो प्लस प्लस का एंड जो आरटीपीसीआर हट गया तो मे बी आपको बहुत ही ईजी हो जाएगा आपको थाई पास बनाना, आपके पास काफ़ी कम डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे थाई पास बनाने के लिए एंड मे बी ये क्विकली भी आपका कंफर्म हो सकता है थाई पास। तो ठीक है गाइस, अगर कोई भी ऐसी अपडेट्स आती है, कोई ऐसे न्यूज़ आती है सोंगक्रान के बाद में कि जो भी मतलब फर्दर अपडेट्स आती है इसके ऊपर, तो मैं आपसे जरूर शेयर कर दूंगा नेक्स्ट वीडियोस के अंदर। तो बिल्कुल आप मेरी चैनल के साथ कंटिन्यू बने रहना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरे भाई। अगर कुछ थाईलैंड के बारे में समझ नहीं आता है, अगर कोई क्वेश्चन है माइंड में, कोई ऐसा ख्याल है तो मेरे भाई बिल्कुल पूछ सकते हैं मेरे को, कमेंट करके मेरे को जरूर बताना। एंड अगर मेरे से पर्सनली बात करना चाहते हैं तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी आपके सबके पास है, तो वहां जाकर आप मेरे को फॉलो करके text message and voice message भी आप मेरे को भेज सकते हैं। जब भी मैं ऑनलाइन होगा तो मैं आपसे जरूर रिप्लाई कर दूंगा। ठीक है गाइस, आज वाला वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरे भाई। अगर मेरे से पर्सनली डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो मेरा इंस्टाग्राम भी आपको नीचे शो कर रहा है, जाकर आप मेरे को फॉलो कर सकते हो, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं और एक नए वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तो बाय बाय, सी यू.